नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत सरकार का रोड मैप वस्त्र और परिधान, खाद्य और मांस प्रसंस्करण, इलेक्ट्रॉनिक्स, मोटर वाहन और इलेक्ट्रिक व्हीकल को उच्च प्राथमिकता वाले क्षेत्रों के रूप में चिन्हित कर झारखंड की hemant Soren सरकार ने झारखंड औद्योगिक और निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 के व्यापक विस्तार को लेकर रोड मैप तैयार किया है। बता दें, इस कड़ी को और सशक्त करने के उद्देश्य से हाल ही में दिल्ली और राजधानी रांची में स्टेक होल्डर्स से राज्य सरकार रूबरू हुई थी और अपने उद्देश्य से देश भर के उद्योगपतियों को अवगत कराया था। इस दौरान मुख्यमंत्री ने झारखंड में निवेश के लिए उद्योगपतियों को आमंत्रित किया था और कहा था कि वे हर कदम पर उनके साथ खड़े हैं। मौसम विभाग के अनुसार आज रांची में बादल छाए रहने के साथ मेघ गर्जन और वज्रपात की संभावना है। वहीं रांची के अलावा पलामू, गढ़वा, चतरा, लातेहार, कोडरमा, लोहरदगा, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ में मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की संभावना है। बता दें, इस दौरान बारिश की भी संभावना है। इसे लेकर विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। इस दौरान इन जिलों के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में ज़्यादातर परिवर्तन की संभावना नहीं है। झारखंड में पाँच विदेशी नागरिकों ने बनवाया आधार कार्ड। झारखंड से चौंकाने वाली खबर है। बता दें, यहाँ अपने किसी खास उद्देश्य के साथ भारत पहुँचे विदेशी नागरिकों ने सरकार और खुफिया सुरक्षा एजेंसियों के नाक के नीचे बड़ा कांड कर दिया है। बता दें, कुछ विदेशी नागरिक वीजा की अवधि खत्म होने के बाद भी यहाँ चोरी छिपे रह रहे हैं। वहीं आश्चर्यजनक रूप से कुछ विदेशी नागरिकों ने भारतीय नागरिकों को केंद्र सरकार की ओर से प्रदत्त नागरिकता स्थापित करने वाला आधार कार्ड और मतदाता पहचान पत्र तक बनवा लिया है। तेरह रुपया उनहत्तर पैसे प्रतिदिन बेरोजगारी भत्ता देना मजाक। हेमंत सरकार ने राज्य के बेरोजगार युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देकर उनके मनोबल को नीचा दिखाने का काम किया है। महज तेरह रुपया उनहत्तर पैसे प्रतिदिन के हिसाब से बेरोजगारी भत्ता देकर राज्य सरकार अपना पीठ थपथपा रही है। शनिवार को ये बातें मेयर आशा लकड़ा ने कही। उन्होंने मुख्यमंत्री hemant Soren की इस घोषणा पर टिप्पणी करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री ने राज्य के बेरोजगार युवाओं के साथ भद्दा मजाक किया है। तेरह रुपया उनहत्तर पैसे में एक बेरोजगार युवा क्या कर सकते हैं? वर्तमान में एक श्रमिक भी प्रतिदिन न्यूनतम पाँच सौ रुपये पर काम कर रहा है। बत्तीस लीडर स्कूल को सीबीएसई की संबद्धता दिलाने के लिए तेईस को ऑनलाइन आवेदन। बत्तीस लीडर स्कूल को सीबीएसई की संबद्धता दिलाने के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया तेईस मार्च को की जाएगी। इसके लिए संबंधित जिलों को स्कूलों के दस्तावेज लेकर आने का निर्देश दिया गया है। स्कूलों के प्रधानाध्यापकों को दो passport size photo, Aadhaar card, PAN card, school के योगदान करने का प्रमाण पत्र, स्कूल का लेटर पैड, ईमेल आईडी, मोहर, स्कूल की जमीन, नामांकन व आधारभूत संरचना के दस्तावेज, बैंक अकाउंट, बैंक का नाम और पता के साथ साथ जिले के अग्निशामक पदाधिकारी व स्वास्थ्य चिकित्सा पदाधिकारी का नाम और पता लेकर आना होगा।
पशुधन योजना के तहत पचास हजार परिवार को जोड़ने की तैयारी, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि राज्य सरकार पशुधन योजना के तहत पचास हजार परिवार को जोड़ने की तैयारी में है। वहीं रेशम और लाह की खेती को कृषि का दर्जा दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि वर्ष 2018-19 में राज्य में दो लाख सत्तर हजार मीट्रिक टन धान की खरीद की गई, जबकि उनकी सरकार ने पहले ही वर्ष में करीब चार लाख मीट्रिक टन धान की खरीद की जा चुकी है। अभी सरकार के चार वर्ष और बचे हैं। बता दें, मुख्यमंत्री शुक्रवार को विधानसभा में भोजनावकाश के बाद सदन में मंत्रिमंडल सचिवालय व निगरानी विभाग की बावन करोड़ पचासी लाख रुपए से अधिक के अनुदान मांग पर वाद विवाद के बाद सरकार की ओर से जवाब दे रहे थे। झारखंड में सभी युवाओं को नौकरी देना संभव नहीं, मुख्यमंत्री। झारखंड में निजी क्षेत्र की नौकरियों में स्थानीय युवाओं को पचहत्तर फीसदी नौकरी देने के ऐलान के बाद मुख्यमंत्री hemant Soren ने एक और बड़ा बयान दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि झारखंड के सभी युवाओं को नौकरी देना संभव नहीं है। सरकार इन बेरोजगार युवाओं को स्वावलंबी बनाने की दिशा में काम कर रही है। सीएम ने कहा कि युवाओं को स्वरोजगार के लिए सरकार सस्ती दरों पर ऋण मुहैया कराने की योजना पर काम कर रही है। कृषि कानून के खिलाफ 26 मार्च को भारत बंद। संयुक्त किसान मोर्चा ने कृषि संबंधित तीन काला कानूनों को वापस लेने की मांग को लेकर 26 मार्च को भारत बंद की घोषणा की है। बता दें, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के प्रदेश सचिव भुवनेश्वर प्रसाद मेहता ने बताया कि एमएसपी के लिए कानून बनाने और स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट को लागू करने के मुद्दे पर भारत बंद की घोषणा की गई है, जिसका भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, वाम दल और राजद ने इसका समर्थन किया है। री एडमिशन और अन्य फीस नहीं देंगे अभिभावक। बोकारो के निजी स्कूलों में इन दिनों प्रतिदिन हंगामा देखने को मिल रहा है। बता दें, शनिवार को एक बार फिर सेक्टर चार स्थित डीएवी स्कूल में फीस जमा नहीं करने पर प्रबंधन द्वारा रिजल्ट नहीं दिए जाने के खिलाफ अभिभावकों ने स्कूल में जमकर हंगामा किया। हंगामा को देखते हुए सीओ मौके पर पहुंचे तो उन्होंने अभिभावकों की धुनाई करने की बात कर डाली। इसके बाद अभिभावक और आक्रोशित हो गए। किसी तरह मामले को शांत कराया गया। झारखंड में 123 नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से संतावन, बोकारो से पाँच, देवघर से चार, धनबाद से आठ, दुमका से तीन, पूर्वी सिंहभूम से सत्ताईस, लातेहार से पाँच, गुमला से पाँच, खूंटी से छः, साहेबगंज से एक और पश्चिमी सिंहभूम से दो मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हजार पंचानवे है, वहीं एक्टिव केस की संख्या सात सौ बाईस है। भारत में तैंतालीस हजार आठ सौ पंद्रह नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख उनसठ हजार सात सौ नब्बे है, वहीं एक्टिव केस तीन लाख छः हजार तिरानवे है। स्वास्थ्य मंत्री ने टीकाकरण अभियान की जानकारी ली। सूबे के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता शनिवार को रामगढ़ पहुंचे तो स्वास्थ्य कार्यों का भी जायजा लिया। उन्होंने विशेष कोरोना टीकाकरण अभियान की जानकारी civil surgeon doctor Geeta Sinha Manki से ली। इसके बाद उन्होंने पुराना सदर अस्पताल के वैक्सीनेशन सेंटर पहुंचे। बता दें, इस दौरान स्वास्थ्य मंत्री ने सरकार द्वारा निर्धारित गाइडलाइन के मुताबिक पूरे सिस्टम से कोरोना वैक्सीन लोगों को लगाने का निर्देश दिया।
जूनियर नेशनल की तैयारी में जुटी झारखंड टीम। सिमडेगा जिले में दो दिन पूर्व ही सब जूनियर नेशनल महिला हॉकी चैंपियन की समाप्ति हुई। इसके तुरंत बाद झारखंड टीम जूनियर नेशनल चैंपियनशिप की तैयारी में जुट गई है। वहीं दूसरी ओर विधानसभा सत्र से फुर्सत मिलते ही सिमडेगा विधायक भूषण बाड़ा शनिवार को एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम पहुंचकर खिलाड़ियों से मिले। विदित हो कि 18 मार्च को राष्ट्रीय सब जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप का समापन हुआ है। शिक्षा के क्षेत्र में अभी भी सुधार की आवश्यकता है, hemant Soren. मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि देश की आज़ादी एवं राज्य बनने के बाद आदिवासी, दलित एवं अल्पसंख्यक वर्गों में शिक्षा के क्षेत्र में उम्मीद के अनुरूप विकास नहीं हो पाया है। शिक्षा के क्षेत्र में अभी भी सुधार की आवश्यकता है। सरकार के सामने काफ़ी चुनौतियाँ भी हैं, परंतु आप सभी के सहयोग से इन चुनौतियों को अवसर में बदलेंगे। यह बात मुख्यमंत्री ने शनिवार को पुरुलिया रोड रांची स्थित सोशल डेवलपमेंट सेंटर सभागार में आदिवासियों एवं दलितों के शिक्षा में चुनौतियों और संभावनाओं विषय पर आयोजित सेमिनार सह कार्यशाला को संबोधित करते हुए कही। झारखंड में मैट्रिक का एडमिट कार्ड डाउनलोड की नई तिथि की घोषणा जल्द। झारखंड में मैट्रिक परीक्षा का प्रवेश पत्र शनिवार से डाउनलोड नहीं हुआ। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक द्वारा प्रवेश पत्र डाउनलोड होने की नई तिथि की घोषणा जल्द की जाएगी। राज्य के कुछ जिलों द्वारा परीक्षा केंद्र निर्धारण की जानकारी अब तक जैक को नहीं भेजी गई है, इससे प्रवेश पत्र तैयार नहीं हो सका। आपको बता दें कि पहले 20 मार्च से मैट्रिक का प्रवेश पत्र डाउनलोड होने की घोषणा की गई थी। झारखंड के सभी पंचायतों में तीन चरणों में विशेष टीकाकरण अभियान शुरू। झारखंड में पंचायत स्तर पर कोरोना टीकाकरण का विशेष अभियान शनिवार से शुरू हो गया। बता दें, ये अभियान तीन चरणों में चलेगा। पहला चरण 20 और 21 मार्च को, दूसरा चरण 23 से 24 मार्च और वहीं तीसरा चरण 26 से 27 मार्च तक चलेगा। होली से पहले तीन चरणों में यह विशेष टीकाकरण अभियान पूरा कर लिया जाएगा। बता दें, झारखंड के स्वास्थ्य विभाग ने एक दिन में डेढ़ लाख टीकाकरण का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इसके लिए हर पंचायत भवन में एक टीकाकरण केंद्र बनाया गया है। इस विशेष टीकाकरण अभियान की निगरानी के लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने हर जिले में तीन तीन विशेषज्ञों की टीम भेजी है। झारखंड में नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को भी छात्रवृत्ति। सरकारी विद्यालयों में पढ़ने वाले कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के सामान्य वर्ग के विद्यार्थियों को भी अब छात्रवृत्ति मिलेगी। बता दें, वर्ष 2021-22 से इसकी शुरुआत की जाएगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के बजट में छात्रवृत्ति के लिए दस करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। कक्षा नौवीं व दसवीं के विद्यार्थियों को प्रतिवर्ष पंद्रह सौ रुपये, वहीं कक्षा ग्यारहवीं व बारहवीं के विद्यार्थियों को प्रतिवर्ष तेईस सौ रुपये छात्रवृत्ति दी जाएगी। बता दें, यह राशि मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना के तहत दी जाएगी।
शिक्षा का स्तर सुधारने को सबका सहयोग जरूरी, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि राज्य को आगे ले जाने के लिए हम सभी के कंधों पर अभी बड़ी जिम्मेदारी है। काफी जदोजहद के बाद राज्य का निर्माण हुआ है। झारखंड की संस्कृति, शिक्षा सहित लोगों की सभी अपेक्षाओं को मजबूती प्रदान करना हम सभी का कर्तव्य है। इन राज्य के सर्वांगीण विकास के लिए हम नेतृत्वकर्ता के रूप में अपनी भूमिका प्रतिबद्धता के साथ निभाने के लिए सदैव प्रयासरत हैं। उन्होंने कहा कि शिक्षा के क्षेत्र में सरकार लगातार पूरी ईमानदारी के साथ कार्य कर रही है। आप सभी के सहयोग के साथ सरकार लंबे समय की कार्य योजना शिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए बनाने का कार्य करेगी। दोगुना दाम पर कृषि उपकरण खरीदने की जांच को लेकर जनहित याचिका दाखिल। कृषि विभाग में किसान को बांटे जाने वाले कृषि उपकरण को दोगुने दाम पर खरीद कर किसान को वितरित किए जाने के मामले में झारखंड हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई है। बता दें, सेंटर फॉर आरटीआई नामक संस्था के ओर से जनहित याचिका दाखिल कर मामले की एसीबी से जांच कराने की मांग की गई है। याचिकाकर्ता के अधिवक्ता राजीव कुमार ने बताया कि राज्य सरकार के कृषि विभाग में कृषि उपकरण को बाजार मूल्य से दोगुने मूल्य पर खरीद कर किसानों के बीच वितरित किया जा रहा है। धनबाद में रैयतों ने नियोजन की मांग को लेकर किया अनिश्चितकालीन चक्का जाम। धनबाद जिले के भौरा बीसीसीएल के ईजे एरिया भौरा में स्थानीय रैयतों ने मुआवजा और नियोजन की मांग को लेकर अनिश्चितकालीन चक्का जाम किया है। बता दें, वहीं स्थानीय ने कहा कि हम लोगों को अपना रैयत जमीन पर बीसीसीएल के द्वारा कोयला उत्खनन किया जा रहा है, लेकिन हम लोगों को न रोजगार मिला न जमीन के एवज में पैसा। वहीं इसके पूर्व हम लोग प्रबंधक के एरिया कार्यालय में धरना दिया, इसके बावजूद भी कोई पहल नहीं दिखा। वहीं बीसीसीएल के द्वारा कितनी बार जमीन का कागजात भी मांगा गया, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई, जिसको लेकर हम सभी रैयतों ने अनिश्चितकालीन चक्का जाम किया है। पलामू में आंगनबाड़ी केंद्रों को खोलने को लेकर समीक्षा बैठक। पलामू जिले के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों को पुनः संचालित करने के उद्देश्य से जिला समाज कल्याण पदाधिकारी की अध्यक्षता में शनिवार को जिला समाज कल्याण कार्यालय में समीक्षा बैठक सह प्रशिक्षण का आयोजन हुआ। बैठक में जिला समाज कल्याण पदाधिकारी ने प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना के अंतर्गत चैनपुर, छतरपुर एवं हुसैनाबाद परियोजना को तीसरी किस्त एवं लंबित करेक्शन क्यू को कम करने का दिशा निर्देश भी दिया। धन्यवाद।